नमस्कार दोस्तों करिया डाच है मैं आपका बहुत बहुत स्वागत है मैं नाम धरम और आप देख रहे हैं चनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हर वीडियो के नोडिविशन आप लोगों को मिलती रहे चनल पे बहुत सारे वीडियो जो यूसफुल है आज की वीडियो मैं आपको बताऊंगा कि दस्वी और बार्वी के चात्रों को किस तरह से ये स्कॉलर्शिप दी जा रही है जो लाइसी की तरफ से आप देख सकते हैं चौविस दिसमबर तक आवेदन कर सकते हैं तो चलिए देरी न करते हुए डारेकली मैं आप लोगों को ले चलता हूँ LIC की वेबसाइट पे LIC की वेबसाइट में अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा यह देखे LIC की वेबसाइट की लिंक है यहां पे आप जब वेबसाइट ओपन करोगे तो यह आएगा Golden Jubilee Scholarship Scheme मतलब LIC जो है अपना Golden Jubilee Scholarship मना रह है कि जो भी स्टूएंट 10 प्लस 2 किये हुए है उनके लिए अलग-अलग स्कीम निकाल रहा है आप सब्सक्रिप्शन में आपको दिखा दूँ यह आप थोड़ा सा पढ़िएगा कि जो भी स्टूएंट है क्लास 12 में 60% मांक से अकेडमिक यह 2018 में है और जिनके परेंट्स क और उनको रहें मतलब कि अगर आप 10 में हो तो 12 करने के लिए आइटी करने के लिए आप यहां देख सकते हो कि जो स्कॉलर्शिप है वो किस चीज के लिए दी जा रही है आप देख सकते हो कि जो girls scholarship है वो भी अलग से दी जा रहे लड़कियों के लिए special girls child scholar निकाला गया है same criteria है और अगर आप scholarship को लेना चाहते हैं तो इसके लिए आपको online आवेधन करना होगा online आवेधन करने के लिए आपको LIC website पर जाना होगा और scholarship कितनी मिलेगी आप देख सको है an amount of 20,000 selected regular scholarship वी फेविल वर्थी quarterly installment मतलब कि आपको 20,000 रुपए scholarship लगाता है दो साल तक मिलेगी मतलब जब तक आपका course का duration है समझदो 2 साल का course कर रहे या 3 साल का तो आपको 20,000 रुपए मिलेगा यह बहुत अच्छे opportunities है और जो girls scholarship के लिए अलग से निकाला गया an amount of 10,000 per annum will be awarded for special girl child मतलब कि 10,000 रुपए हर लड़की को जो eligible होगी criteria को fulfill करेगी उसको यह 10,000 का भी scholarship दिया जाएगा तो आप देख सकते हो यहाँ पूरी detail दी गई है कि scholarship के लिए कौन को से student LS will है और क्या criteria है और आपको higher studies के लिए दी जा रहे हैं मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पे लिखा है apply कैसे करना online application are submitted through the link of the home page once application is submitted the candidate will be acknowledged that the email id provided by him on the online application मतलब कि online आपको submission करना है और वहां से फिर आपको यह details देंगे और last date देख लो 14 बार है 2019 है मतलब कि उससे पहले आपको यह apply कर देना है और अगर आपने apply नहीं किया तो यह spoiler नहीं मिल पाएगी और चलिए मैं थोड़ा सा home page पे लेके चलता हूं कि home page पीरियोंने कुछ दिया है या नहीं दिया है LIC की एंडिया की home page की website पे लेके चलते हैं क्योंकि अभी home page की website पे तो यहां पर यह है यह है golden jubilee foundation committee development यह है apply online form तो मैं online form open कर रहा हूं आप लोग देख सकते हैं को online form अभी open online फोड़ा सा time ले रहा है तो चले जब तो open होता तो मैं आप तो और दिखा दूं कि और क्या दिया है advance of education के लिए इतना है और इतना amount 38 करोड रूपीर के करीब में यह लोग spend कर रहे हैं तो बड़ा amount है LIC के तरफ से आप यह देख सकते हो form भी आ गया है form भी चलिए form कुल रहा है और आप लोग यहां form submit कर सकते हो form submission के लिए आपको अपना जो state है जैसे मैं यूपी का हूँ तो उत्तर प्रदेश आपने भर दिया उसके बाद select your district मानलो गोरगपूर है तो मैं गोरगपूर यहां डाल दे रहा हूं कोई भी चलिए A to Z आजमगर डाल दिया उसका आपका नाम डाल दिया उसके बाद नाम के बाद फिर आपका है सर नेम, फादर नेम, जेंडर, बर्थ, नेशनलिटी, एड्रेस वन, सिटी, पिन कोड, मोबाइल नंबर उसके बाद मतलब यहां पे सारी डीटेल आपको फिल करने इस form में और उसके बाद last में यह जो है आपको submission का button दिख रहा है यहां पे जा तो आपको पढ़ने के लिए higher study के लिए यहां से spoiler step मिलें कि बहुत useful है यह अगर आप इसका फायदा उठा सकते हो तो सही से उठा लो क्योंकि अगर आपने इसका फायदा ने उठाया तो कई कोई और उठा ले जाएगा और best option है engineering करने जा रहे है जो polytechnic करने जा रहे है या अच्छे से स्कीम का फायदा उठास अगे थैंक यू